Hello everyone, welcome to ctc by rakhi choubey. आज हम लोग बात करते हैं राजस्थान में कंप्यूटर टीचर वैकेंसी की। एक न्यू वैकेंसी आई है राजस्थान में कंप्यूटर टीचर के लिए, स्पेशली बीटेक एमटेक होल्डर के लिए, जिन्होंने बीटेक कर रखा है कंप्यूटर साइंस से और इसमें बीएड की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। तो चलिए जानते हैं कंप्लीट डिटेल्स की ये कौन सी वैकेंसी है और कितने पोस्ट के लिए है, कौन-कौन एलिजिबल है इसके लिए, और फिर क्या फॉर्म फिलिंग का प्रोसेस है, कब से कब तक आप फॉर्म फिल कर सकते हैं, कब एग्ज़ाम है इसके, ये सब इस वीडियो में जानते हैं। ये देखिए, ये जो वैकेंसी है ये एनटीए के द्वारा निकाली गई है, मतलब नेशनल गवर्नमेंट के द्वारा ये स्कूल्स चलती हैं। ईएमआरएस की है ये। ये जो स्कूल है वो है स्कूल जो है वो एक, एक ये जो स्कूल है ईएमआरएस मतलब एकलव्य मॉडल रेसिडेंशियल स्कूल्स। ये स्कूल्स वैसे हैं, पहले इस स्कूल के बारे में जानते हैं। ये जो एकलव्य मॉडल रेसिडेंशियल स्कूल्स हैं ये वैसे स्कूल्स हैं जो हमें मतलब लाइक सोसाइटी में स्कूल्स नहीं होते, ये इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा अलग से एक स्कूल चलाई जाती है जो जनजातीय लोगों के लिए है और जनजातीय वर्ग के जो लोग हैं उनके ही बच्चे इस स्कूल में स्पेशली पढ़ाई करते हैं। ओके, तो आपको क्या करना है, उन उस स्कूल्स में पढ़ाना है। अब इस स्कूल में जो वैकेंसी आई है वो चार पोस्ट के लिए है। वो देखिए, PGT, TGT, principal and vice principal, ये चार पोस्ट के लिए वैकेंसीज निकाली गई है। टोटल जो पोस्ट है, टोटल नंबर ऑफ पोस्ट है, ये three four seven nine post है, बट ये पूरे इंडिया का है। अगर बात करते हैं सिर्फ राजस्थान की, कि राजस्थान में बात करते हैं तो कितने नंबर ऑफ पोस्ट के लिए है, three one six. Total post जो राजस्थान में है वो थ्री वन सिक्स, तीन सौ सोलह पोस्ट है। और अगर आप लोग चाहे तो इसमें फॉर्म फिल कर सकते हैं, एग्ज़ाम क्लियर कर सकते हैं, क्योंकि ये जॉब जो है वो इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा है। बहुत ही अच्छा जॉब सिक्योर है इसमें और सैलरी बहुत ही अच्छी है, सत्तर हज़ार के ऊपर आपको सैलरी मिलेगी इसमें। तो ये बीटेक वालों के लिए ऑब्वियसली बहुत ही गोल्डन अपॉर्चुनिटी है कि अगर आप बीटेक होल्डर हैं और इसमें बीएड की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है तो आप टेंशन फ्री हैं, क्योंकि जनरली बीटेक वाले लोग बीएड नहीं करते हैं, तो आप लोग फॉर्म फिल कर सकते हैं। अब चलिए बात करते हैं। देखिए इसमें जो है ना प्रिंसिपल, वाइस प्रिंसिपल, टीजीटी और पीजीटी, चार पोस्ट के लिए वैकेंसी है। बट जो कंप्यूटर साइंस वालों के लिए है उसमें प्रिंसिपल, वाइस प्रिंसिपल और ये टीजीटी में नहीं है, सिर्फ पीजीटी में है। पीजीटी में देखिए, ये जो है ना पीजीटी कंप्यूटर साइंस में आप फॉर्म फिल कर सकते हैं। अब एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करें तो देखिए कौन-कौन एलिजिबल है, जिन्होंने बीटेक कर रखा है कंप्यूटर साइंस या आईटी से, या फिर जिन्होंने मास्टर्स कर रखा है कंप्यूटर एप्लीकेशन, कंप्यूटर साइंस और आईटी में, या फिर जिन्होंने एमटेक कर रखा है कंप्यूटर एप्लीकेशन, कंप्यूटर साइंस और आईटी। मिला जुला के ये है कि या तो आपने बीटेक कर रखा है या एमटेक कर रखा है या मास्टर्स कर रखा है, किसमें, कंप्यूटर साइंस या फिर आईटी में, कंप्यूटर एप्लीकेशंस में। ओके, ये तो होगी एलिजिबिलिटी की। अगर ये क्राइटेरिया आपने बीटेक और एमटेक कर रखा है मेनली कंप्यूटर साइंस से, तो आप एलिजिबल हैं, फॉर्म फिल कर सकते हैं। अब बात करते हैं कि जब आप फॉर्म फिल कर लेंगे तो उसके बाद प्रोसेस क्या है। तो जो एग्ज़ाम होगा वो ऑनलाइन मोड में इसका एग्ज़ाम होगा। ये देखिए कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट सीबीटी के थ्रू होगा, मतलब ऑनलाइन बेस्ड टेस्ट है इसका। टेस्ट क्लियर करने के बाद आपकी ज्वाइनिंग होगी। ओके, तो और जो सिलेबस है वो मेनली जो पीजीटी का सिलेबस होता है वही आपको पढ़ना है, इजी है, तो आप लोग सिलेबस कवर कर सकते हैं, फॉर्म फिल कर सकते हैं जो लोग एलिजिबल हैं और जो इंटरेस्टेड है। सबसे अच्छी बात यह है कि ये ऑल ओवर इंडिया के कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर सकते हैं, कोई रेस्ट्रिक्शन नहीं है। ये जो स्कूल्स है ना ई एम आर एस की, ये एकलव्य मॉडल स्कूल, ये पूरे इंडिया के अंदर सेवनटीन स्टेट में होते हैं। इंडियन गवर्नमेंट के द्वारा ही ये स्कूल चलाया जाता है। ये सत्रह स्टेट में है, सत्रह में से राजस्थान के अंदर की मैं बात कर रही हूँ। तीन सौ सोलह पोस्ट के लिए वैकेंसी है और आप चाहे तो कंप्यूटर साइंस में भर सकते हैं। बीटेक और एमटेक वाले इसमें बीएड की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है। ओके, अब बात करते हैं कि फॉर्म डेट कब फिल कर सकते हैं आप। तो देखिए इंपॉर्टेंट डेट कब है, आ, जो स्टार्ट हो गया डेट वो है एक अप्रैल 2021। इसी महीने में आप फॉर्म फिल कर सकते हैं। एक तारीख से इसका फॉर्म फिल होना स्टार्ट हो गया, ऑनलाइन ही फॉर्म फिल हो रहा है। और जो लास्ट डेट है इसका वो तीस अप्रैल 2021 है। तो पूरा अप्रैल महीने आप फॉर्म फिल कर सकते हैं। ऑनलाइन मोड से पेमेंट भी करना है, बट जो फीस है वो देख लीजिए, इसमें एप्लीकेशन फ़ीस है। प्रिंसिपल और वाइस प्रिंसिपल के लिए दो हज़ार रुपये रखे गए हैं और पीजीटी और टीजीटी के लिए पंद्रह सौ रखे गए हैं। तो आप लोग यहाँ एलिजिबल हैं पीजीटी कंप्यूटर साइंस के लिए, तो आपको पंद्रह सौ रुपये का ड्राफ्ट देना है या ऑनलाइन पेमेंट जिससे भी आप कर सकते हैं। आप लोग एलिजिबल हैं, देख लीजिए अगर एजुकेशनल क्वालिफिकेशन की क्राइटेरिया आप फुलफिल कर रहे हैं और इंटरेस्टेड हैं, वैसे स्कूल्स में जाके वहाँ पे रह के पढ़ाने के लिए इंटरेस्टेड हैं, तो बहुत ही अच्छा अपॉर्चुनिटी है, आप लोग फॉर्म फिल कीजिए। कोई भी प्रॉब्लम आता है तो आप कमेंट कीजिए, मैं आपको सॉल्व करूँगी। ये नोटिफिकेशन लेटेस्ट है और इसका अगर आपको डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे देती हूँ जहाँ से आप फॉर्म पे जा सकते हो, फॉर्म फिल कर सकते हो ऑफिशियल नोटिफ ऑफिशियल वेबसाइट से। और इसके बाद अगर इसकी और डिटेल्स चाहिए आपको तो एक नेक्स्ट वीडियो में लिंक कर देती हूँ, लास्ट में आएगा, तो आप वो वीडियो जाके देख सकते हैं, वहाँ से आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी।